हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अप्रेंटिसशिप की जो वैकेंसी आपकी निकल के आई है electronic corporation of India limited में, उसके बारे में। इसके बारे में हम आपको आज कंप्लीट डिटेल बताएँगे कितनी वैकेंसी है और कौन कौन सी ट्रेड की है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना न भूलें। इसके अलावा जो भी नए साथी आए हैं, अगर उनको कुछ डाउट है तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। तो सबसे पहले दोस्तों, जो वैकेंसी निकल के आई है वो आपकी निकल के आई है सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन डिपार्टमेंट में electronic corporation of India limited Hyderabad में इसका हेड ऑफिस है। और ये जो इसके लिए आपसे ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं, इसमें स्पष्ट लिखा गया कि Apprentice एक्ट 1961 के तहत मांगे गए, यानी कि जिन जो रूल हैं इसके भी वही सेम रूल रहेंगे जो अपने अदर अप्रेंटिसशिप वैकेंसी के होते हैं। तो इसमें आइए देखते हैं कौन कौन सी ट्रेड के लिए आवेदन मांगे गए हैं और अप्लाई डेट क्या है, एंड डेट क्या है और अदर कंडीशन क्या क्या है इसकी। तो जो इसमें दोस्तों ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं कैंडिडेट, इसमें कुल चार सौ सैंतीस वैकेंसी हैं आपके लिए। सबसे पहले electronics mechanic trade, electrician trade, fitter trade, mechanic RAC, turner, machinist, machinist grinder, COPA, welder और पेंटर। इसमें कुल दस ट्रेडों के आवेदन मांगे गए हैं, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें चार सौ सैंतीस सीट में से सत्रह सीट हैं जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, यानी कि जो अपने फिजिकली डिसेबिलिटीज होती हैं, हैंडीकैप कैंडिडेट होते हैं, उनके लिए आरक्षित की गई हैं। जो इसमें आपका एज क्राइटेरिया रहेगा, एज क्राइटेरिया आपकी 18 साल से एज कम नहीं होनी चाहिए इकतीस दस दो हज़ार चौबीस के अनुसार जनरल, और 25 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए जनरल कैंडिडेट के लिए। ओबीसी के लिए 30 साल, 28 साल है, एस सी के लिए 30 साल है। और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को 10 साल की अलग से रिलैक्सेशन दी गई है। जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है आपकी एक साल के लिए रहेगी और ये शुरू हो जाएगी आपकी एक नवंबर 2024 से सारी फॉर्मेलिटीज कंप्लीट होने के बाद। इसके साथ ही इसमें केवल वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने आईटीआई की है NCVT ट्रेड से, ठीक है। एससीवीटी ट्रेड वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते दोस्तों। जो आपका सिलेक्शन होगा वो आपकी मेरिट लिस्ट के हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा। इसमें जो आईटीआई के आपके नंबर होंगे उसके अकॉर्डिंग आपकी मेरिट बनाई जाएगी। साथ ही साथ इसमें बहुत ही एक शानदार रूल एप्लीकेबल किया गया कि जो गवर्नमेंट आईटीआई के स्टूडेंट हैं उनके लिए सत्तर परसेंट रिजर्वेशन है और तीस परसेंट रिजर्वेशन रखा गया है प्राइवेट आईटीआई स्टूडेंट के लिए।
इसके अलावा जो आपकी वेरिफिकेशन होगी डॉक्यूमेंट की, वो सात अक्टूबर से दस, नौ अक्टूबर यानी कि तीन दिन आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगी, जो आपको मैनुअली डॉक्यूमेंट सबमिट करवाने हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट इसमें पॉइंट निकल के आया है अपने सामने, उसकी ही केवल हम चर्चा करेंगे और अन्यथा वीडियो लंबी हो जाएगी। Apprenticeship India dot G O V dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हैं या आप E W W dot E C I L dot co dot in के करियर वाले ऑप्शन में जाके करंट जॉब ओपनिंग पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके तेरह नौ से शुरू हो चुके हैं और उनतीस नौ चौबीस तक चलेंगे, यानी सोलह दिन के लिए आपकी वैकेंसी को ओपन किया जाएगा जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो ठीक है दोस्तों, तेरह नौ स्टार्टिंग डेट हो गई, एंड डेट हो गई चौबीस नौ, उनतीस नौ, सॉरी। जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डेट है आपकी वो सात दस से नौ दस तक रहेगी। जो सभी ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज हैं वो आपकी अट्ठाईस दस से तेईस दस तक कंप्लीट कर दी जाएंगी, जैसे कॉन्ट्रैक्ट इशू करना और कैंडिडेट के द्वारा कैंडिडेट साइन करना। अगर आपका इसमें चयन होता है तो आपको कैंडिडेट साइन करने होते हैं, उसकी वो कैसे कर सकते हैं आप, वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेंगे, वहाँ से आप देख के कैंडिडेट साइन कर सकते हैं। और जो आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट होगी वो एक नवंबर से स्टार्ट हो जाएगी दोस्तों। ठीक है, ये आपकी बिल्कुल बेसिक कंडीशन थी जो इसमें बताई गई है। बहुत शानदार मौका आपके पास अप्रेंटिस करने का। टोटल चार सौ सैंतीस इसमें वैकेंसी निकल के आई है दोस्तों आपके लिए, तो अप्लाई करें, आखिरी तारीख का इंतजार नहीं करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट के साथ। जय हिंद।